तो आज का केस स्टडी जो बनने वाला है ये LAPTOP का BTTERY को लेके और किस हद तक हम BTTERY को मतलब रिप्लेस करने के बाद जो कस्टमर जो आते हैं हमारे पास जो BTTERY का इशू लेके, तो हम देखते हैं हाँ भाई BTTERY में इशू है, या तो चार्ज नहीं कर रहा है BTTERY, या फिर BTTERY लगा के ऑन करने से LAPTOP ऑन नहीं हो रहा है, किसी दूसरा BTTERY डालो तो ऑन हो रहा है। तो मतलब लगभग BTTERY का ही इशू जो होता है, तो हम BTTERY क्या करते हैं, बदल देते हैं। कस्टमर को बोलते हैं कि हाँ भाई आपका BTTERY ख़राब है, हम सेटिस्फाइड होते हैं हंड्रेड परसेंट कि हाँ इसका BTTERY ही ख़राब है, तो हम BTTERY बदल देते हैं तो LAPTOP ओके हो जाता है। पर कुछ हद तक क्या है, ये जो LAPTOP का BTTERY है, कोई भी LAPTOP हो सकता है, Dell, HP, Lenovo, Samsung, Sony, मतलब कोई भी आसूस का LAPTOP, जो भी LAPTOP हो, हम BTTERY रिलेटेड प्रॉब्लम आता है तो हम BTTERY को क्या करते हैं, बदल के नया लगा देते हैं, तो LAPTOP हमारा बन जाते हैं। तो आज का हमारा केस स्टडी है BTTERY के रिगार्डिंग, तो इसके बारे में थोड़ा सा मैं नॉलेज शेयर कर देता हूँ ताकि ये वीडियो अगर जिसको भी मिलेगा नेक्स्ट टाइम वो भी बंदा थोड़ा सा ट्राई करेगा कि भाई एक बार देख लेता हूँ BTTERY होता है कि नहीं। तो बहुत सारे लोगों को इसके BTTERY के बारे में पता नहीं है कि ये BTTERY भी REPAIR हो सकता है, पर किस टाइप के केस में आपका BTTERY REPAIR होगा ये आपको मतलब ध्यान से सुनना है, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी वीडियो फॉरवर्ड करोगे तो आप BTTERY REPAIR नहीं कर पाओगे। तो नंबर वन, तो पहले मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। नंबर वन, आपका, आपके पास कोई भी LAPTOP आता है तो उस BTTERY में, चलो ये डेल का एक LAPTOP आया है आपके पास, मान लो आपने BTTERY लगा, लगाया तो BTTERY में करीब करीब फिफ्टी परसेंट या फिर ट्वेंटी परसेंट या फिर एट्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट, कोई भी एक परसेंटेज होके बैठा है, BTTERY डिटेक्ट कर रहा है। पर अगर आप एडाप्टर लगा रहे हो तो भी LAPTOP ऑन हो रहा है, और एडाप्टर जब आप डिस्कनेक्ट कर रहे हो तो BTTERY से वो चल नहीं रहा है, पर BTTERY में आपका कुछ हद तक चार्ज है, मतलब टेन परसेंट से लेके एट्टी परसेंट तक, नाइन्टी परसेंट तक, कोई भी परसेंटेज में आपका BTTERY में चार्ज है, पर फिर भी बैट आप एडाप्टर को रिमूव कर रहे हो तो आपका LAPTOP ऑफ हो रहा है और चार्ज भी नहीं BTTERY ले रहा है। तो ये प्रॉब्लम अगर आता है तो आप BTTERY को आ, मतलब REPAIR कर सकते हो। दूसरी बात ये है, आपका BTTERY में कोई भी चार्ज नहीं है पर BTTERY शो कर रहा है, तो आप आ, आ, चार्ज लगा रहे हो, मतलब एडाप्टर प्लग कर रहे हो, फिर भी चार्जिंग, बट BTTERY में चार्ज नहीं हो रहा है और एडाप्टर निकालने के बाद BTTERY LAPTOP ऑफ हो रहा है, तो इस हद तक भी आप BTTERY को REPAIR कर सकते हो। और तीसरा, आपका BTTERY में कुछ हद तक चार्ज है, मतलब एट्टी परसेंट चार्ज है, आपने एडाप्टर हटा दिया, दो से तीन मिनट चलने के बाद सडनली ऑफ हो जा रहा है, ठीक है। फिर से आप एडाप्टर लगा रहे हो, फिर जाके दिखा रहा है एट्टी परसेंट BTTERY में चार्ज अवेलेबल है, पर एडाप्टर जब आप रिमूव कर रहे हो तो दो से तीन मिनट या फिर पाँच मिनट चलने के बाद आपका LAPTOP ऑफ हो रहा है, BTTERY में जब चल रहा है। तो इस हद तक भी आप BTTERY को REPAIR कर सकते हो। तो ये जो तीन मैंने स्टेप बताया, ये तीन स्टेप ही आप का पास अगर कोई भी केस आए तो आप इजीली बैटरी को रिपेयर कर सकते हो। इसमें से क्या होता है, ज़्यादातर ये जो बैटरी में हमारा सेल होता है, तो ये एक बैटरी हटा देता हूँ इसको। तो देखो ये एक आसूस का बैटरी है, ये लिखा हुआ है आसूस का लैपटॉप का बैटरी है। तो ये बैटरी में लगभग सारे जो लैपटॉप का लिथियम बैटरी आता है, लिथियम पॉलीमर और लिथियम आयन का जो बैटरी आता है, तो ये इसमें सारा यही वाला सेल डाला हुआ होता है। देख लो ठीक से, यही सेल आपको कुछ लैपटॉप में तीन आएगा, कुछ लैपटॉप में चार सेल आता है। तो ये लगभग तीन या चार सेल से ही सारा लैपटॉप का बैटरी आता है ओवरऑल जितने भी लैपटॉप मार्केट में है और जितने भी हमारे पास आते हैं मतलब रिपेयरिंग के लिए। तो देखो ये एक हमारा बैटरी है, ये आसूस का ऐसे ही आता है बैटरी, ये कुछ मॉडल में ऐसे आसूस एस आर का जो कुछ कुछ मॉडल है ऐसे ही बैटरी ओपन आता है, इसके ऊपर में कोई बॉक्स नहीं रहता है। मतलब मान लो ये जो बैटरी है, ये एक एच पी का बैटरी दिखा दूँ, ये जो बैटरी है हमारा, इसके अंदर जो ये राउंड में देख रहे हो, इसके अंदर यही सेल डाला हुआ होता है। तो इसमें लगभग ये जो एचपी का बैटरी देख रहे हो, इसमें चार सेल डाला हुआ है इसके अंदर, और एक सेल यहाँ पर एक्स्ट्रा लगा हुआ है। तो इस बैटरी में सेम दिखने वाला चार सेल इसमें लगा हुआ है, ठीक है। ये लिथियम पॉलीमर बैटरी है। तो देखो इस टाइप के केस में मैंने अभी जो तीन बताया, ये आपको याद रखना है किस किस टाइप में आपका बैटरी रिपेयर होगा। और, और एक चीज़ बता दूं, ये जो बैटरी है ये कैसे रिमूव करते हैं, इसका वीडियो मैंने बहुत पहले एक बना के रखा है, आपको देखना है तो देख सकते हो। और ये रिमूव करना बिल्कुल इजी प्रोसेस है, आपको बस क्या करना है, फिर भी मैं थोड़ा सा रिमाइंड दे देता हूँ। ये जो देख रहे हो आप, ये जो जॉइन दिख रहा है बैटरी में, ये जो जॉइन दिख रहा है पूरा बराबर एक जॉइन है। ये, ये देखो जॉइन, ये वाला यहाँ से जॉइन है, इधर भी मिलेगा, यहाँ से जॉइन है, ठीक है। तो ये सारा टोटल जो जॉइन है, इसके जॉइन के अंदर पेट्रोल डालना है आपको, ड्रॉपर के थ्रू पेट्रोल डालना है और पूरा भिगो देना है यहाँ पर, और दो तीन मिनट तक ऐसे रखना है। उसके बाद आप नॉर्मली ऐसे करोगे, थोड़ा सा प्रेशर आउट करोगे, और ना हो तो ऐसे कोई ओपनर लेके ऐसे करोगे तो इजीली ये बाहर आ जाएगा। तो इस बैटरी में बीएमएस जो है यहाँ पर होता है। तो सबसे पहले जानना है बैटरी के अंदर क्या होता है, तो उसे नहीं जानोगे तो बैटरी रिपेयर नहीं कर पाओगे। ये हमारा बैटरी है, हर लैपटॉप के बैटरी में एक बीएमएस होता है, जो कि जिसका फुल फॉर्म होता है, बीएमएस का फुल फॉर्म होता है battery management system, जो कि हर लैपटॉप का बैटरी में, मोबाइल का बैटरी में भी आता है। तो ये बीएमएस आपको मिलेगा। और ये जो लिपो बैटरी यहाँ पर है, लिथियम बैटरी, तो इस बैटरी में बीएमएस का भी बहुत इम्पोर्टेंट, मतलब इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बीएमएस अगर नहीं रहेगा तो ये बैटरी कितना हीट हो रहा है, क्योंकि ये बैटरी का हीट होना या फिर कितना चार्ज हो रहा है, ये सारा इन्फॉर्मेशन अगर बीएमएस इसको नहीं देता है battery management system, तो ये बैटरी ब्लास्ट भी हो सकता है या फिर दो तीन दिन बाद ये फूल जाएगा, मतलब मोटा हो जाएगा थोड़ा सा, ठीक है।
तो ऐसा होता है। तो देखो हर लैपटॉप का बैटरी अगर मैंने तीन टाइप का जो प्रॉब्लम बताया वो प्रॉब्लम आपको दिखे तो आप इजीली घर पे रिपेयर कर लो, फिर कस्टमर को दे सकते हो। तो पहले इसको रिमूव करना है आपको। मैं तो अभी नॉर्मल सा दिखा रहा हूँ क्योंकि वीडियो बना रहा हूँ इसलिए। तो ऐसी टाइप की बैटरी हो तो मैंने बोला पेट्रोल डाल के इसको पहले ओपन करना है बॉक्स को, इसका कैबिनेट को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको ये सील हटा देता हूँ। तो ये देखो, ये जो बैटरी है इसके अंदर ये है हमारा BTTERI MANAGEMENT SYSTEM। ये जो सर्किट है इसको बीएमएस बोलते हैं। तो ये बीएमएस होना बहुत ज़रूरी है इस बैटरी में। अगर बीएमएस नहीं होता तो बैटरी ब्लास्ट कर जाता या फिर एक महीने से ज़्यादा ये बैटरी नहीं टिकता। तो ये हमने हटा दिया, तो ये हमारा हो गया बैटरी का बीएमएस। तो ये तीन टाइप का जो अभी मैंने प्रॉब्लम दिखाया, अगर ऐसी टाइप की प्रॉब्लम हो तो आपको बस एक ही काम करना है, हर बैटरी में ही कोई भी laptop, any kind of laptop आपके पास अगर आ जाता है तो ये जो बीएमएस आप देख रहे हो इनमें से क्लियर करके दिखाना पड़ेगा। एक सेकेंड, ये देखो पास आ जाओ तो क्लियर करते हैं। तो देखो ये जो बीएमएस है इसमें एक सीएलआर आपको मिलेगा, हर बैटरी में ही मिलेगा पर अलग-अलग जगह पे हो सकता है। ये है हमारा बैटरी का बीएमएस का सीएलआर, ये देख सकते हो सीएलआर। और अभी जो मैंने तीन प्रॉब्लम मेंशन किया वो तीन प्रॉब्लम इसी सीएलआर के वजह से ही बैटरी में नाइन्टी, हंड्रेड परसेंट में से नाइन्टी परसेंट आपको ये सीएलआर वाला केस ही आएगा। बैटरी एट्टी परसेंट चार्ज है, आप एडाप्टर रिमूव कर रहे हो, बैटरी में लैपटॉप दो तीन मिनट चलने के बाद ही ऑफ हो रहा है, सडनली ऑफ हो रहा है। फिर से आप एडाप्टर डाल के प्लग इन कर रहे हो तो उसके बाद फिर से लैपटॉप ऑन किया तो देखा एट्टी परसेंट चार्ज है, फिर से हटा दिया तो ऑफ हो गया। इस केस में सीएलआर का इशू होता है। आपको क्या करना है बाद में बताता हूँ। दूसरा नंबर टू, बैटरी में कुछ हद तक चार्ज है, आप एडाप्टर लगा रहे हो, चार्ज कुछ भी नहीं हो रहा है और एडाप्टर हटा रहे हो तो सडनली मतलब हटाने के एडाप्टर प्लग आउट करने के साथ ही ये ऑफ हो रहा है। तो इस हद तक भी आपको ये सीएलआर जो दिख रहा है ये सीएलआर का ही इशू होता है। और तीसरा है चार्ज ही नहीं ले रहा है, कुछ भी परसेंटेज नहीं है पर बैटरी शो कर रहा है आपका, तो उस हद तक भी आपका सीएलआर का ही इशू हो सकता है। अब करना क्या है, सिंपल कुछ करना है, सिंपल सा एक काम है। क्या करना है आपको, ये जो सीएलआर देख रहे हो आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर सीएलआर रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं है। आपको एक जंपर वायर लेना है और ये जो सीएलआर है इस साइड से इस साइड तक एक जंपर कर देना है सीएलआर को।
उसके बाद आप फिर से फिक्स कर दो, थोड़ा सा ग्लू डाल दो, प्लास्टिक कवर जो होता है उसके ग्लू डाल के फिक्स कर दो। उसके बाद बैटरी प्लग इन करो। आपका बैटरी का जो अभी मैंने तीन प्रॉब्लम बताया, तीन रीज़न से ये अगर इस तीन प्रॉब्लम में से एक प्रॉब्लम आपको आता है तो आप ट्राई करो, आपका बैटरी रेडी हो जाएगा। तो इस टाइप के केस में हमारा क्या होता है, ज़्यादातर हमारा बैटरी का सेल ख़राब नहीं होता है, ये सेलर ही ख़राब हो जाता है। आप आ, कभी भी केस आए तो एक बार ट्राई करो, आपको 200 परसेंट सक्सेस मिलेगा। और हाँ, दूसरी बात यह है, आपका अगर लैपटॉप में ही इशू है, बैटरी चार्ज नहीं हो रहा है या फिर ऑफ हो रहा है, डिस्चार्जिंग मॉसफेट का कोई इशू है या फिर चार्जिंग आईसी का कोई इशू है, तो वो बात अलग है। अगर किसी अनदर बैटरी आप लैपटॉप पे डाले हो, वो बैटरी ठीक ठाक है और आप जो बैटरी लगा रहे हो उस बैटरी में कुछ हद तक परसेंटेज दिखा रहा है, या फिर दो तीन मिनट चलने के बाद 80 परसेंट चार्ज है पर दो मिनट टू, टू मिनट्स चलने के बाद लैपटॉप ऑफ हो रहा है, तो उस केस में ये सीलर को एक जंपर कर दो, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। 85 परसेंट चार्ज है, plug in charging but battery में चार्ज नहीं हो रहा है और एडाप्टर रिमूव करने के साथ ही ये ऑफ हो रहा है, तो भी ये सीलर को आप एक बाईपास कर दो, मतलब जंपर कर दो, आपका वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। और अगर आपका बैटरी शो कर रहा है, चार्ज हो ही नहीं रहा है, और तो भी आप ये जो सीलर है इसको एक बाईपास कर दो, आपका जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली सॉल्व आउट हो जाएगा। तो इस केस में बहुत सारा लोग इसको अवॉइड करते हैं क्योंकि ये जो बैटरी इसको खोलना थोड़ा सा मुश्किल है, और अगर आप इजी प्रोसेस यूज़ करते हो तो ये खोलना कोई भी मुश्किल नहीं है, पर आपको बस मेथड जानना है कि कैसे इसको खोलना है। तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा बैटरी को कैसे रिमूव करते हैं, तो अभी मैं नहीं दिखाया, बस मेथड को समझा। अगर इस तीन टाइप का केस आए तो आपको क्या करना है, ये जो सीलर, तो इस बैटरी का बीएमएस जो है इसमें यहाँ पर सीलर है, कुछ कुछ बीएमएस में आपको यहाँ पर सीलर मिल सकता है, यहाँ पर मिल सकता है, यहाँ पर मिल सकता है। और सीलर दिखने में कैसा है ये आपको माइंड में रखना है, इसके ऊपर आपको स्टडी करना है। आपको अगर सीलर नहीं पता है, बाय डिफ़ॉल्ट किसी रजिस्टर पे आप जंपर कर दिया और बैटरी लगा दिया तो ब्लास्ट भी हो सकता है बैटरी, या फिर आपका लैपटॉप का मदरबोर्ड भी डेड हो सकता है। तो जो भी करे बी केयरफुल करे और अच्छे से जांच ले, सीलर कैसा है पहले समझ ले, उसके बाद जाके बाईपास करे। क्योंकि मैंने दिखा दिया, यही अप्लाई करने जाओगे, यहाँ पर सीलर है, आपने बाईपास कर दिया यहाँ पर एक रजिस्टर पे, तो ये रजिस्टर पे बाईपास शॉर्ट करने के बाद आप इंसर्ट करोगे लैपटॉप में, तो लैपटॉप का मदरबोर्ड या फिर चार्जिंग आईसी भी ख़राब हो सकता है, या फिर मॉसफेट भी ख़राब हो सकता है, या फिर बैटरी का बीएमएस टोटली ये जो मेन आईसी है, माइक्रो कंट्रोलर आईसी, ये भी ख़राब हो सकता है। तो बैटरी के बारे में मुझे तो कुछ पेंडिंग को रिक्वेस्ट था, इसलिए थोड़ा सा एक शॉर्ट वीडियो बना के मैं दे दिया। अब कभी भी केस आए तो मैंने जो तीन प्रॉब्लम बोला उसके ऊपर आप अप्लाई करो, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होगा। उसके बाद आप कमेंट करना। तो वीडियो बस इतना ही है। अगर कुछ भी नॉलेज मिला है तो वीडियो जब छोटा कर रहे हो, बड़े स्क्रीन में तो देख रहे थे, जब छोटा कर रहे हो तो एक लाइक करके फिर क्लोज करके नेक्स्ट वीडियो पे जाओ, ठीक है। तो लव you all, जय हिंद।